क्योंकि सुभाषपा तो पलटू पार्टी है ना, कहीं भी पलट जाती है।
पलटू चाचा।
पलटू चाचा।
लेकिन वो लोग तो कहते हैं हम पलटने वाले नहीं हैं, हम लोग शेर हैं, सिंगल एकदम जाते हैं मैदान में, अकेले खड़े होते हैं, किसी गठबंधन का सहारा नहीं है।
वो तो मुझे कहने की जरूरत नहीं है, आप खुद ही देखते हैं कि सीधे अकेले खड़े रहते हैं।
और आप उसी सपा की साइकिल के पीछे बैठ के सवारी कर रही है।
साइकिल पे चलने का कितना फायदा है आप जानते हैं? साइकिल पे चलने से सेहत बनता है, पेट्रोल बचता है, आ, आ, लोग लोग बाहर में योगा करने जा रहे हैं, जिम करने जा रहे हैं, आप साइकिल चलाइए, अपने आप ही योगा हो जाएगा और आपकी सेहत बन जाएगी, पेट्रोल बचेगा तो आपका जेब भी भरा रहेगा। इधर उलटते पलटते चलते बिन पेंदी के लोटे की तरह लुढ़क जाते हैं।
लुढ़क जाते हैं, लुढ़कू नेता।
लुढ़कू नेता आप कह सकते हैं, बिन बिन पेंदी के लोटा लुढ़क जाते हैं, बिल्कुल लुढ़क जाते हैं।
नहीं नहीं, आप आप कह रही हैं लुढ़क जाते हैं, तो लुढ़क जाते हैं कि नहीं? नगर निकाय चुनाव में इन दिनों समाजवादी पार्टी की भूमिका अहम मानी जा रही है, क्योंकि समाजवादी पार्टी का इन दिनों एक वीडियो भी वायरल हुआ था जिसमें भारतीय जनता पार्टी के लोगों को एंट्री कराया जा रहा था और समाजवादी पार्टी के लोगों को बाहर का रास्ता दिखाया जा रहा था। कल के डेट में वंदना सिंह जी है हमारे साथ बातचीत के लिए, रासपा नेप की राष्ट्रीय अध्यक्ष है महिला सभा की। कल शाम को इनके आवास पे महिला सभा की समाजवादी पार्टी की जूही सिंह जी आई थी, मुलाकात की थी, खास मुलाकात हुआ इन लोगों का। क्या रणनीति तय कर दी आप? नगर निकाय चुनाव में भी कुछ घोल करने वाली हैं क्या?
मजबूती से हम लोग चुनाव लड़ने वाली है, घोल करना हम लोग का काम नहीं है, ये भाजपा वालों का काम है।
लेकिन जब जूही सिंह आपके यहाँ आई तो आपने नई रणनीति तैयार की होगी, क्या कुछ बातचीत हुई थी, पूरा हमारे दर्शकों को बताया।
मजबूती से चुनाव लड़ने की बात हुई। नगर निगम चुनाव 101 वार्ड जो हम लोग पूरा लड़ रहे हैं, 100 वार्ड और एक मेयर प्रत्याशी ओपी सिंह जी के साथ हम लोग मजबूती से लगे हुए हैं और पूरा वार्ड हम लोग इस बार निकालेंगे। इसी सब संबंध में बात हुई है।
मैडम, समाजवादी पार्टी की तरफ आप लोग रुक के, भारतीय जनता पार्टी मजबूत पार्टी है, उस तरफ जाना चाहिए। आप लोग समाजवादी पार्टी की तरफ जा रही है, जनता तो कह रही है भारतीय जनता पार्टी मजबूत हो गई, इस बार ट्रिपल इंजन की सरकार बनने जा रही है।
भारतीय जनता पार्टी केवल धर्म पे और जाति पे चुनाव लड़ रही है और समाजवादी पार्टी पढ़े लिखे माननीय जी पढ़े लिखे हैं और वो पढ़े लिखों का साथ देते हैं और भारतीय जनता पार्टी केवल बेरोजगारी की तरफ जा रही है।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी सिलसिलेवार तरीके से अपने कदम को बढ़ाते नजर आ रही है, धैर्य तरीके से। एक तरीके से ये भी बोल लिया जाए कि गुप्त राजनीति करने लगी है भारतीय जनता पार्टी। और अब इनका यह भी कहना है कि 100 वार्ड है और पूरा 90 वार्ड लेके जा रहे हैं और जो अपने मेयर हैं उनको बैठाने जा रहे हैं कुर्सी।
कहने को तो सभी लोग कहते हैं, वो तो रिजल्ट दिखाएगा। और मेयर की कुर्सी तो 28 साल से भारतीय जनता पार्टी के साथ है, लेकिन इस बार बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है।
आप लोग महिला टीम मिली है दो पार्टी की, समाजवादी पार्टी की महिला भी मिल गई और आप भी मिल गई। आप अपनी टीम में तो रणनीति तैयार करती हैं, अब आप समाजवादी पार्टी को भी ले ली है, तो अब उसमें क्या बदलाव करने जा रही हैं?
एक साथ मजबूती होती है ना, ये अकेला चना भार नहीं फोड़ता है, एक साथ मजबूती होती है तो हम लोग मिल करके अब नई राजनीति लाएंगे, रोजगार लाएंगे, भूखमरी जो पूरी भूखमरी आ रही है, बेरोजगारी आ रही है, उसको अब चेंज किया जाएगा।
लेकिन मेयर प्रत्याशियों की लिस्ट में एक और नाम आ रहा है, इस्माइल आपके जरूर आएंगे क्योंकि उनका नाम आप ले चुकी हैं। आप साफ साफ कहती थी ये कहां से आ गए, ये तो मरे हुए आदमी हैं, कहां से जिंदा हो गए। उसी की बात कर रहे हैं सुभाषपा, जिनको आप बोल रही थी कि मरे हुए आदमी है, आज वो जिंदा हो गए, मेयर प्रत्याशी, कह रहे जीतेंगे, सबको हरा देंगे।
देखिए, वो हमारे बड़े भाई साहब थे, ठीक है, हैं भी, लेकिन हमें लगा वो बहुत बड़ी बेवकूफ़ी किए हैं कि वो सुभाषपा से मेयर लड़ रहे हैं, उनकी तो जमानत जब्त हो जाएगी और सुभाषपा से जब कोई प्रत्याशी नहीं मिला है तो उनको बेवकूफ़ बना दिया गया है। बस यही, हम तो यही
लेकिन ओम प्रकाश राजभर जी लेके अस्सी घाट पे पप्पू के चाय की दुकान में बैठ के चाय पिला रहे थे, रणनीति तय कर रहे थे, कह रहे थे समाजवादी पार्टी तो मर्दवा है नहीं हो, शहर में झुट्टे बक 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 कर रहा तू लोग।
बेवकूफ़ बना रहे थे ना, उनको बेवकूफ़ बना रहे थे, उनको कोई मिला नहीं। अब मेयर के चुनाव में पैसा खर्च करवाना है तो फिर जिन जिन समाज वालों को गाली दे रहे थे उन्हीं को वो बना लिए हैं। क्या किया जाए?
मैडम, उनके जो मेयर हैं तो वो कह रहे हैं जो छड़ी देख रहे हैं आप, इस छड़ी से सबको हाँक देंगे या कोई नजर नहीं आएगा। उसी सपा को जिसको आप सपोर्ट कर रही है, कहीं ना कहीं आपको भी हाँकने की बात वो कर रहे हैं, हाँक देंगे नजर नहीं आएंगे आप।
छड़ी से क्या हाँक देंगे, छड़ी को तो बीच से ऐसे करिए वो टूट जाता है।
बहुत मोटी छड़ी बता रहे हैं।
अरे मोटी छड़ी हो चाहे पतली छड़ी हो, छड़ी हमेशा से टूटी जाती है और वो हमेशा वो अलग हो जाते हैं। छड़ी को अगर वो एक साथ बांध के रखते तो शायद ना भी टूटती, लेकिन उनका मतलब नहीं पूरा होता है तो वो अलग हो जाते हैं और लोग उन, उनकी छड़ी टूट जाती है हमेशा।
अच्छा, मेयर पद के लिए वो चुनाव लड़ रहे हैं, सुभाषपा के नेता हैं, आप लोग का डायरेक्ट टकराव होता है सुभाषपा से, डायरेक्ट जब भी बातें हो तो रासपा सुभाषपा में टकराव हो गया भैया, चलो अभी न्यूज बनाने निकल पड़ते हैं। उसी व्यक्ति को जिसको आपने बोला था मर गए मैडम, आज वो जिंदा हो गए, क्या कहेंगे?
कौन मर गए?
आपने बोला था ना कि वो व्यक्ति जिनका हमने नाम लिया था, आपने बोला था सुभाषपा के जो मेयर साहब है, कह रही थी,
बता तो रहे हैं कि वो बेवकूफ बने हैं, उनको सुभाषपा जिनको आप कह रहे हैं वो उनको बेवकूफ़ बना दिए हैं। उनकी समाज में कोई मिला नहीं कि अब चुनाव लड़ने के लिए तो थोड़ा पैसा भी खर्च होता है ना, उनके समाज में कोई पैसा खर्च करने वाला मिला ही नहीं तो वो उनको बेवकूफ़ बना दिए और वो बेवकूफ़ बने हुए हैं, उनकी तो जमानत भी जब्त हो जाएगी।
उनके दावे हैं, उनका कह, उनका कहना है कि इस बार हम बहुमत से, मतलब पचास से साठ हजार वोट तो ऐसे ही खींच लेंगे, यूं ही खींच लेंगे, और हमारी लड़ाई सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी से, कोई भी पार्टी नजर नहीं आ रहा है।
वो तो रिजल्ट निकलने पे आपको समझ में आएगा कि किससे किसकी लड़ाई है और उनकी उनका क्या होगा, कितना वोट वो पाएंगे। अब हम ज़्यादा क्या बोलें, कहीं से मजबूत नहीं है पार्टी।
पार्टी मजबूत नजर आ रही है, विपक्ष के तौर पे आप कह रही हैं कि मजबूत नहीं है।
नहीं, ऐसा नहीं है, विपक्ष के तौर पे नहीं, पार्टी वो अपनी खुद कमजोर कर ली है। पार्टी उनकी मजबूत थी कभी, लेकिन धीरे धीरे स्वार्थ में आकर के उन्होंने खुद ही अपनी पार्टी को कमजोर कर लिया है।
आप लोगों ने जातिवाद का भी आरोप लगाया था कि सिर्फ राजभरों को टिकट दिया जाता है, राजभरों को सम्मान दिया जाता है, लेकिन उन्होंने तो मेयर ब्राह्मण को उतार दिया, अब तो गया पूरा गोल हो गया, आपकी बातें तो कट गई।
उनके समाज में कोई लड़ने वाला था ही नहीं, इसलिए उन्होंने उतारा।
इतनी कमजोर होगी उनकी समाज।
बिल्कुल,
राजभर समाज कमजोर हो जी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अभी असल में क्या है ना कि जब वो गठबंधन से लड़ते थे तो मोटा पैसा लेते थे सबसे, अभी तो वो गठबंधन से थे नहीं तो उनको पैसा मिलेगा ही नहीं टिकट देने के लिए, इसलिए उन्होंने हमारे समाज के लोगों को उतारा।
आइए जूही सिंह जी पे आते हैं। जूही सिंह जी आई थी कल, क्या उन्होंने कहा आपसे? प्रचार प्रसार के लिए भी कहा है क्या आपको?
बिल्कुल, उन्होंने कहा है कि मजबूती से आप लोग यहाँ का चुनाव देखिए और हमने उनसे वादा किया है कि हम लोग ओपी सिंह जी को मजबूती से यहाँ मेयर बनाएंगे और सारे वार्ड में जा जा करके हम लोग प्रचार करेंगे और कर रहे हैं।
इस बार जनता का साफ तौर पे कहना, हम लोग भी सर्वे कर रहे हैं, जनता साफ तौर पे कह रही है हमें तो वोट ही नहीं देना किसी को।
ऐसा कुछ नहीं है, जनता से भाजपा से नाराज है क्योंकि भाजपा सरकार में इतनी ज़्यादा बेरोजगारी है, इतनी ज़्यादा महंगाई है कि जा करके किसी वो लोग गांव में जो सर्वे आप लोग भी सर्वे कर रहे हैं तो आप आपसे मैं ये अनुरोध करूंगी कि आप जाकर के गांव-गांव में देखिए कि जनता कितनी त्रस्त है।
मैडम, गांव के लोगों के बीच जब हम जा रहे हैं तो उनका साफ तौर पे कहना है हम निर्दलीय चुन लेंगे लेकिन हम कोई भी बड़ी पार्टी नहीं चुनेंगे।
बड़ी पार्टी में तो अभी आप लोग आप लोग ही कह रहे हैं सिर्फ भाजपा ही बन के रह गई है।
नहीं, ऐसी तो जनता कह रही है केंद्र में, प्रदेश में अब जीतेंगे तो ट्रिपल इंजन सरकार बना लेंगे, सपा तो वही नहीं है, वैसे भी भारतीय जनता पार्टी कह रही है, और आप उसी सपा की साइकिल के पीछे बैठ के सवारी कर रही है।
साइकिल पे चलने का कितना फायदा है आप जानते हैं? साइकिल पे चलने से सेहत बनता है, पेट्रोल बचता है, आ, आ, लोग लोग बाहर में योगा करने जा रहे हैं, जिम करने जा रहे हैं, आप साइकिल चलाइए अपने आप ही योगा हो जाएगा और आपकी सेहत बन जाएगी, पेट्रोल बचेगा तो आपका जेब भी भरा रहेगा, पेट्रोल इतना महंगा हो गया है।
इन इन दिनों इन दिनों भारतीय जनता पार्टी मतलब उत्तर प्रदेश सरकार में रहे रह रहे हैं अभी वर्तमान में कैबिनेट मंत्री अनिल राजभर जी, उन्होंने कहा है कि जो सुभाषपा पार्टी है वो चुनाव आते आते कहीं ना ये ना देखने को मिल जाए कि भारतीय जनता पार्टी का प्रचार प्रसार करते मिलेगा आपको।
हो सकता है वो सही कह रहे हों, क्योंकि सुभाषपा तो पलटू पार्टी है ना, कहीं भी पलट जाती है।
पलटू चाचा, लेकिन वो लोग तो कहते हैं हम पलटने वाले नहीं हैं, हम लोग शेर हैं, सिंगल एकदम जाते हैं मैदान में, अकेले खड़े होते हैं, किसी गठबंधन का सहारा नहीं है।
पलटू चाचा। वो तो मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद ही देखते हैं कि सीधे अकेले खड़े रहते हैं कि किधर किधर उलटते पलटते चलते बिन पेंदी के लोटे की तरह लुढ़क जाते हैं।
लुढ़क जाते हैं, लुढ़कू नेता।
लुढ़कू नेता आप कह सकते हैं, बिन पेंदी के लोटा, बिन पेंदी के लोटा लुढ़क जाते हैं, बिल्कुल लुढ़क जाते हैं।
नहीं नहीं, आप आप कह रही हैं लुढ़क जाते हैं, तो लुढ़क जाते हैं कि नहीं? बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत के लिए। तो वंदना सिंह जी हैं, ओम प्रकाश राजभर जी लुढ़क जाते हैं। भाई देखो नया बयान आ गया है मार्केट में, लुढ़क जाते हैं। वंदना सिंह जी ने साफ तौर पे कह दिया है कि बिन पेनी के लोटा है ओम प्रकाश राजभर जी, लेकिन नगर निकाय चुनाव में उनके जो मेयर प्रत्याशी हैं तिवारी जी, वो साफ साफ कह रहे हैं पचास से साठ हजार वोट मालिक हमारे जेब में रखा हुआ है, आप परेशान मत होइए। और समाजवादी पार्टी की अगर बातें आती है तो कहते हैं वो तो है ही नहीं हमारी लड़ाई भारतीय जनता पार्टी से। जूही सिंह जी आ गई है, महिला महिला मिल गई है, क्या रणनीति है, क्या चुनावी दंगल है, ये देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि अब रासपा ने समाजवादी पार्टी से एक साथ मिलकर काम करने का काम कर रहा है। वाराणसी से दीपक चौबे, ब्यूरो रिपोर्ट।